Hey everyone, how are you all? I hope सब अच्छे होंगे। कल मैंने john donne का कुछ पार्ट, क्वेश्चन का कुछ पार्ट यहाँ पर कंप्लीट किया था, तो चलिए मिलते हैं उसके नेक्स्ट पार्ट में। आई होप आप सबने लर्न किया होगा। Donne's love poetry is very complex. Donne की जो लव पोइट्री है वो बहुत ही उलझी हुई है। Because his love poems are largely, उसकी जो लव पोएम्स हैं वो बहुत सारे विषयों में फैली हुई हैं, बहुत सारे विषयों के बारे में उसकी जो प्रेम कविताएं उसने लिखी हैं। The inhabited and curiously annotated record, passionate और आयरोनिकल, टेंडर और टीजिंग। क्या कहता है यहाँ पर कि जो उसकी प्रेम कविताएं हैं भावुक भरी हैं, व्यंग्यात्मक हैं, जटिल हैं, सरल हैं, ठीक है, मुलायम है। यहाँ पर ये सब इसके बताए गए हैं इन सब के बारे में। As the case may be of many love affair before marriage, शादी से पहले उसके कुछ लव अफेयर भी हो सकते हैं। And many life long friendship, और लंबे समय तक जो उसकी मित्रता रहती थी। हिज बायोग्राफर रिचार्ड बेकर, उसकी जो आत्मकथा का जो लेखक है कौन, रिचार्ड बेकर, सेज, वो क्या कहता है दैट कि Donne was frequent visitor of ladies. Donne ने बहुत सारे लेडीज के साथ उसका जो अफेयर था उसने उनको देखा है। He developed love affairs and long friendship with a number of women. कहने का मतलब यहाँ पर यही है कि बहुत सारी वुमेन के साथ उसका लव अफेयर था, गहरे उसके संबंध थे, बहुत लंबे समय तक उसकी मित्रता थी। तो ही courted Annie Morey in secret, Annie Morey के साथ उसने शादी की है। While he, while he lived in her uncle's house as his secretary and with her he eloped. वो जब अपने अंकल के घर पे रहता था और वो उसके साथ भाग कर उसने ये सब शादी की थी एनी मोरे के साथ। तो she is the main source of inspirations in song and sonnets. उसके जो गीत हैं, जो सोनेट्स हैं, उन सब में भी एनी मोरे की ही जो प्रेरणा का स्रोत यहाँ पर दिखाई देता है। There are three distinct group of Donne's love poems. Donne की जो प्रेम कविताएं हैं उनके यहाँ पर तीन ग्रुप बताए गए हैं।
चलिए देखते हैं। First group is of those poems in which Donne's mood is cynical. First group में जो डन का मूड है वो व्यंग्यात्मक है। ओके, तो most of this group poems were written, इस ग्रुप की जो अधिकतर जो पोएम थी वो इन 1590 में लिखी गई थी। In his song go and catch, go and catch a falling star, ये उसकी जो पोएम है, पोएम उसने बहुत सारी लिखी हैं, पर यहाँ पर इसका बताया गया है कि go and catch a falling star. इसमें he says that one can not find a true faithful woman even if one travel the whole universe. यदि हम पूरे यूनिवर्स में ट्रैवल करने निकले, ढूँढने निकले, तो कोई भी पूर्ण चरित्रवान विश्वास के लायक कोई स्त्री ऐसी नहीं मिलेगी, एक भी स्त्री ऐसी नहीं होगी। In second group of his love poems, second group है जो उसकी प्रेम कविताओं का, वी फाइंड प्लेटोनिक स्ट्रेन, इसमें हम आत्मिक प्यार को पाते हैं। These poems are probably addressed to high born ladies. High born ladies मतलब जो उच्च घराने की लेडीज होती हैं, इसमें सीधा संबंध इन कविताओं का उन्हीं से है, किससे? हाई बॉर्न लेडीज से। Like Mrs Herbert, Lucy etcetera, example भी दिया है इसने, कौन सी, जैसे मिसिज हर्बर्ट थी और जो लूसी थी एटसेट्रा। ठीक है। Difference of sex no more we know than our guardian angel do. Okay, third group देखते हैं किस बारे में उसने लिखा है। The third group consist of those poems in which Donne sing about conjugal love. यहाँ पर थर्ड ग्रुप में वो अपने जो शारीरिक लव के बारे में लिखता है। This group of poem is address to his wife. Poem का जो ये तीसरा ग्रुप है ये सीधा अपनी उसकी वाइफ को संबोधित करता है। तो in this group his poems, इस ग्रुप की जो कविताएँ हैं आर सिंसियर, बड़ी ही ईमानदारी हैं, ईमानदार, ईमानदारी दिखाई गई है उनमें। डिग्निफाइड मतलब जो स्पष्टता एंड ग्रांड, उनमें शांति का जो भाव है, बड़ी ही सुंदर रूप से इस ग्रुप की जो कविताएँ हैं वो उसने लिखी हैं, जो कि अपने सीधा उसके पत्नी को वो संबोधित करती हैं। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अभी तक ये कंप्लीट नहीं हुआ गाइस, इसका कुछ पार्ट्स अभी रहता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।